नमस्ते छात्रों, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में मौखरी वंश तथा उत्तर गुप्त वंश के बीच संबंध कैसे थे, इनके बारे में पढ़ेंगे। तो ये वीडियो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, अतः आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो देखिए, पढ़ते हैं मौखरी वंश तथा उत्तर गुप्त वंश के बीच संबंध। गुप्त वंश के पतन के बाद उत्तर भारत में जो शक्तियां स्वतंत्र हुई उनमें कन्नौज के मौखरी तथा मगध और मालवा के उत्तरगुप्त विशेष रूप से महत्वपूर्ण थे। इन दोनों राजवंशों का इतिहास बहुत कुछ हद तक दूसरे से समानता रखता है। प्रारंभ में दोनों ही सम्राट गुप्त वंश के सामंत थे तथा उनके पारस्परिक संबंध मैत्रीपूर्ण रहे, किंतु जब दोनों ही राजवंश स्वतंत्र हुए तो इन दोनों वंशों का मैत्रीपूर्ण संबंध शत्रुता अर्थात युद्ध में बदल गया, जो छठवीं शताब्दी ईस्वी के उत्तर भारत की प्रमुख घटना है। इन दोनों राजवंशों कौन कौन से, मौखरी तथा गुप्तोत्तर काल के जो राजवंश हैं, इनमें दोनों तरह है मैत्री तथा युद्ध के संबंध थे, जिनका विवरण इस प्रकार से है। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे मैत्री संबंध। शुरुआत में मौखरी तथा उत्तरगुप्त दोनों ही सम्राट गुप्त वंश के अधीन थे। तीन पीढ़ियों तक दोनों के संबंध मैत्रीपूर्ण बने रहे। मौखरी वंश का प्रथम शासक हरिवर्मा था, जो 510 ईस्वी में शासन करता था। उसका समकालीन उत्तरगुप्त वंशीय नरेश कृष्णगुप्त हुआ, जो गुप्तोत्तर वंश का संस्थापक था। इस समय गुप्त साम्राज्य पतनोन्मुख था, अतः दोनों ही सम्राटों ने एक दूसरे की शक्ति को बढ़ाने में एक दूसरे का सहयोग किया। हर्षगुप्ता, जो उत्तरगुप्त सम्राट कृष्णगुप्त की पुत्री थी, का विवाह मौखरी नरेश हरिवर्मा के बेटे आदित्य वर्मा के साथ हुआ। इस प्रकार ऐसे संबंधों से दोनों नरेशों में मैत्री के संबंध स्थापित हुए। मौखरी वंश का अगला शासक आदित्य वर्मा था, जो हरिवर्मा का बेटा था। उसका समकालीन उत्तरगुप्त का शासक हर्षगुप्त था, जो कृष्णगुप्त का पुत्र था। हर्षगुप्त की बहन का विवाह आदित्य वर्मा के साथ किया गया। मौखरी वंश का तीसरा शासक ईश्वर वर्मा था, जो आदित्य वर्मा का पुत्र था। इसका समकालीन उत्तरगुप्त का शासक जीवित गुप्त प्रथम हुआ, जो हर्षगुप्त का पुत्र था। ईश्वर वर्मा का विवाह उत्तरगुप्त वंश के नरेश हर्षगुप्त की पुत्री उपगुप्ता से हुआ। उपगुप्ता जीवित गुप्त प्रथम की बहन थी। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि प्रारंभिक तीन मौखरी शासक मौखरी वंश के ऐसे शासक थे जिनके समय में 550 ईस्वी तक मौखरी तथा उत्तरगुप्त संबंध मैत्रीपूर्ण रहे।
अब हुआ यह कि दोनों ही राजवंश अपनी अपनी शक्ति का विस्तार करने में लगे हुए थे। अपने अपने विस्तार के लिए इन दोनों राजवंशों ने एक दूसरे का सहयोग भी किया था। इस समय में ये दोनों राजवंश सामंत स्थिति में थे। इस सामंत स्थिति का पता उनके द्वारा धारण उपाधि से लगता है। अब देखिएगा, ये तो थे उनके बीच में मैत्रीपूर्ण संबंध। अब है युद्ध या संघर्ष के संबंध। छठवीं शताब्दी के मध्य मगध का शक्तिशाली गुप्त वंश छिन्न भिन्न हो गया। इसके साथ ही उत्तर भारत में घोर अराजकता फैल गई। अलग अलग भागों में नई नई शक्तियों ने अपनी स्वाधीनता घोषित कर दी। इन नई शक्तियों में मौखरी तथा उत्तरगुप्त भी सम्मिलित थे। मौखरी राजवंश को सामंत स्थिति से स्वतंत्र स्थिति में पहुँचाने वाला प्रथम शासक ईशान वर्मा था, जबकि उत्तरगुप्त ने कुमार गुप्त के नेतृत्व में अपनी स्वतंत्रता घोषित कर दी। दोनों ही शासकों ने महाराजा धीराज की उपाधि ग्रहण की तथा साम्राज्य विस्तार में एक दूसरे के प्रतिद्वंद्वी हो गए। अब यह हुआ कि तीन पीढ़ियों से उनका जो मैत्रीपूर्ण संबंध चला आ रहा था, वो अब शत्रुता में बदल गया। इन दोनों ही राजवंशों का उद्देश्य अपनी शक्ति को बढ़ाना तथा उत्तर भारत का चक्रवर्ती सम्राट बनना था। मौखरी तथा उत्तरगुप्तों का प्रथम प्रत्यक्ष संघर्ष। दोनों राजवंशों में प्रथम प्रथम प्रत्यक्ष संघर्ष ईशान वर्मा तथा कुमार गुप्त के मध्य हुआ। इस युद्ध में ईशान वर्मा की हार हुई तथा कुमार गुप्त की विजय हुई। मौखरियों की इस हार से उनकी साम्राज्यवादी आशाओं पर पानी फिर गया। ईशान वर्मा के बाद उसका पुत्र सर्ववर्मा कन्नौज का शासक बना तथा इसका समकालीन उत्तरगुप्त का शासक दामोदर गुप्त बना, जो कुमार गुप्त का बेटा था। इन दोनों शासकों में भयंकर युद्ध हुआ। इस युद्ध में दामोदर गुप्त की पराजय हुई तथा मौखरी शासक सर्ववर्मा ने मगध के ऊपर अपना अधिकार स्थापित कर लिया। देव वर्णा के लेख से पता चलता है कि सर्ववर्मा का अधिकार मगध पर हो गया था। उसने वारुणी ग्राम जो बिहार में स्थित है को दान में दिया था। यह स्थान पहले मगध में स्थित था। मगध के मौखरी आधिपत्य में चले जाने के बाद उत्तर गुप्तों का राज्य केवल मालवा क्षेत्र में ही सीमित हो गया। इसी कारण दामोदर गुप्त के पुत्र महा महासेन गुप्त को हर्षचरित में मालवराज कहा गया है। सर्ववर्मा के बाद उसका पुत्र अवंती वर्मा मौखरी वंश का शासक बना। उसका प्रतिद्वंदी महासेन गुप्त था, जो दामोदर गुप्त का पुत्र था। विद्वानों के लेखों से पता चलता है कि महासेन गुप्त मौखरी नरेश अवंती वर्मा की दीनता स्वीकार करता था। मौखरियों के विरुद्ध अपनी स्थिति मज़बूत करने के लिए ही महासेन गुप्त ने अपनी बहन महासेन गुप्ता का विवाह थानेश्वर के वर्धन नरेश राज्यवर्धन प्रथम के साथ किया था। प्रभाकर वर्धन महासेन गुप्ता का पुत्र था।
अवंती वर्मा के बाद उसका पुत्र ग्रह वर्मा कन्नौज के मौखरी वंश का शासक बना। इस समय मालवा में महासेन गुप्त की मृत्यु हो गई थी तथा यहाँ का शासक देवगुप्त था। ग्रह वर्मा का विवाह वर्धन वंश के नरेश प्रभाकर की पुत्री राज्यश्री के साथ हुआ, जिससे दोनों वंशों में मैत्रीपूर्ण संबंध स्थापित हो गए। देवगुप्त ने अपनी स्थिति को मज़बूत करने के लिए बंगाल के गौड़ नरेश के साथ संधि स्थापित कर ली थी। प्रभाकर वर्धन की मृत्यु होते ही देवगुप्त ने कन्नौज के ऊपर आक्रमण कर ग्रहवर्मा को मार डाला। ग्रहवर्मा कन्नौज के मौखरी वंश का अंतिम शक्तिशाली राजा था। इसकी मृत्यु के साथ मौखरी वंश की स्वाधीनता का भी अंत हो गया। ठीक है, तो देखिएगा, जो भी हम लोग आपको वीडियो दिखा रहे हैं वो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। अतः वीडियोज को बार बार देखें, YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब करें और हमारे YouTube channel IndiaOldDays पर अंत तक बने रहें। धन्यवाद।